नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now Twitter की सुरक्षा छीन ली गई है, ये आपने काफ़ी बार देखा होगा आज के समय आर्टिकल्स में। इस पर बहुत आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं और मैं आपको ये बता दूं कि लोग बात कर रहे थे कि भारत twitter को बैन कर देगा। अब देखिए लग रहा है कि twitter के लिए स्थिति ऐसी बन जाएगी कि हो सकता है कि वो खुद ही भारत छोड़ दे, क्योंकि जो लीगल शील्ड इनसे छीन ली गई है, इसके बाद twitter को काफ़ी बड़े इश्यूज आने वाले हैं। इश्यूज देखो ऐसे होंगे कि अब twitter पे एफआईआर फाइल की जा सकेगी। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश की पुलिस ने एफआईआर फाइल करी है twitter India और twitter इंटरनेशनल, जो इनका हेडक्वार्टर है इन यूएस, इन पर भी एफआईआर फाइल करी है। इशू क्या था आप सबको पता होगा, हाल ही में ये केस काफ़ी न्यूज़ में भी था कि उत्तर प्रदेश में एक बुजुर्ग जो मुस्लिम समुदाय से थे, इन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करी और ये कहा कि मुझे यहाँ पे अटैक किया गया है और बताया कि यहाँ पर कम्युनल एंगल है, इनको यहाँ पे इनके रिलीजन की वजह से टारगेट किया गया था। अब जो इनकी वीडियो थी जहाँ पर ये सब बातें बता रहे थे, twitter पे बहुत से लोगों ने शेयर करी। बाद में उत्तर प्रदेश की पुलिस ने यहाँ पे पता लगाया कि कोई कम्युनल एंगल यहाँ पे था नहीं, क्योंकि जिन लोगों ने इन पे अटैक किया या फिर जिन लोगों पे आरोप लगाया जा रहा है कि इन्होंने इन पे अटैक किया है, वो वेरियस रिलीजन्स के हैं, वहाँ पे हिंदूज भी हैं, मुस्लिम्स भी हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो बुजुर्ग यहाँ पे व्यक्ति हैं इनके रिलीजन की वजह से इन पे अटैक किया गया था। ना उत्तर प्रदेश पुलिस ने अपनी चार्जशीट में इन लोगों को एक्यूज किया है। यहाँ पे आप देखोगे details of known suspected accused with full particulars. इसमें यहाँ पे लिखा है twitter इंक और twitter कम्युनिकेशंस प्राइवेट लिमिटेड। इनके अलावा इन्होंने the wire, कई न्यूज़ वेबसाइट्स और कई पॉलिटिशियंस को भी यहाँ पर बुक किया है जिन्होंने ये वीडियो सर्कुलेट करी थी, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है ऐसी वीडियो अगर सर्कुलेट होती है तो इससे कम्युनल टेंशन पूरे देश में बढ़ सकती है। ना ज़्यादातर क्या होता है कि अगर मान लो कोई फेक न्यूज़ वाली वीडियो है वो कोई आदमी फैला दे तो उसके खिलाफ एफआईआर होती है। यहाँ पे हम पहली बार देख रहे हैं कि एफआईआर में twitter और twitter कम्युनिकेशंस India को भी लपेटा गया है। अब ये सब कैसे हो गया, ये मैं आपको समझाता हूँ रीजन क्या है इसका। कहानी को प्रॉपर्ली समझने के लिए आपको आज से कुछ महीने पहले जाना होगा, जब सरकार ने रिलीज किए थे नए आईटी रूल्स, नई आईटी गाइडलाइंस आप कह सकते हैं। इसको हम ऑफिशियली कहते हैं information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021। इसमें बहुत सी बातें लिखी थी, प्राइमरली जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे कि फेसबुक, twitter, उसके अलावा वेरियस और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इनको ये कहा कि आपको एक ग्रीवियंस ऑफिसर, शिकायत करने के लिए एक ऑफिसर डिप्लॉय करना होगा अपनी कंपनी में विद इन 15 डेज, जो कंप्लेंट्स को रिजॉल्व करेगा 15 दिन के अंदर अंदर। उसके अलावा मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट आपकी आया करेगी। बेसिकली इन सोशल मीडिया कंपनीज को ये कहा गया कि भारत में आप ऑपरेट करते हैं, भारत की मार्केट से रेवेन्यू कमा रहे हैं, तो ये हमारे नए रूल हैं, ऑफिसर अपॉइंट करना होगा, मंथली रिपोर्ट फाइल करनी होगी, ये सब आपको करना होगा, नहीं तो आपको हम दंडित करेंगे। अब बाकी सोशल मीडिया वेबसाइट को आप अगर देखो तो फेसबुक और उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा गूगल, वो सब इस पर काम कर रहे हैं। twitter ने अभी तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं करी। यहाँ पे आप देखोगे जो हमारे देश के आईटी मिनिस्टर हैं रविशंकर प्रसाद जी, इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि Twitter failed to comply with IT rules. और इसके अलावा इन्होंने एक्चुअली twitter पे ही, इनके ही प्लेटफॉर्म में इनको बहुत सी बातें सुनाई हैं और यहाँ पर यह भी कहा कि हमारी कंपनीज जब यूएसए में जाती है तो आप लोग जो भी रूल्स तय करते हो हम उसको फॉलो करते हैं, क्योंकि that is the law of your land. मगर जब आप हमारे देश में ऑपरेट कर रहे हो तो हमारी कोई गाइडलाइंस आप सुनने को तैयार नहीं हो। हमने कुछ बेसिक चीज़ें आपको कही हैं कि ऑफिसर अपॉइंट करो, मंथली रिपोर्ट फाइल करो, उसके अलावा कुछ और यहाँ पे और चीज़ें हैं, इनको आप प्रॉपरली फॉलो नहीं कर रहे। तो यहाँ पे आप देखोगे ये जो इनकी ट्वीट्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ये बता दूं, इससे दिखता है कि सरकार आज के समय किस हद तक नाराज़ है twitter से। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि पहली बात तो सरकार ने जो गाइडलाइंस निकाली, सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ये कहा कि ये सब करो, twitter ने ये सब करने से अब तक मना कर दिया है, they have failed to do that. और फिर उन्होंने यहाँ पर बात करी है उत्तर प्रदेश के केस के बारे में कि उत्तर प्रदेश से जो वीडियो आई थी वो साफ साफ फेक न्यूज़ थी, मगर फिर भी twitter ने उन लोगों पर कोई कार्रवाई नहीं करी जिन्होंने ये फेक न्यूज़ फैलाने का काम किया। तो देखिए बात इन्होंने यहाँ पर ठीक करी है कि इंडियन कंपनीज जब बाहर जाती है, यूरोप में काम करती है, यूएस में काम करती है, हमें उनके रूल्स फॉलो करने होते हैं, तो the same thing should be applied to Twitter as well. अब ये तो मैंने आपको बताए हैं मेन इश्यूज। उसके अलावा हाल ही में आपको याद होगा एक के बाद एक काफ़ी कंट्रोवर्सीज हुई थी twitter और भारत सरकार के बीच में। जैसे कि आपको याद होगा कि कुछ ही दिन पहले twitter ने अचानक से वेरीफाइड का जो मार्क है ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India की जो twitter प्रोफाइल है यहाँ से हटा दिया था। बाद में इसको रिस्टोर भी किया, मगर जो ये हटाया गया मार्क इसकी कोई प्रॉपर एक्सप्लेनेशन थी नहीं। उसके पहले आप अगर जाओ तो जम्मू कश्मीर यूटी के जो एलजी हैं इनका twitter अकाउंट सस्पेंड कर लिया गया था। यहाँ पे आप देखोगे office of LG Jammu and Kashmir, इनका अकाउंट सस्पेंड हो गया था, फिर उसके बाद वापस रिस्टोर किया। उसके पहले आप अगर जाओ तो हमारे जो होम मिनिस्टर है अमित शाह, इनकी प्रोफाइल लॉक कर दी गई थी। रीजन क्या था? इनको ये कहा गया कि आपकी जो प्रोफाइल फोटो है इस पे कॉपीराइट स्ट्राइक आया है। तो देखो वैसे ही twitter और भारत सरकार के बीच में रिलेशंस खराब हो ही रहे थे। अब ये लोग यहाँ पर बेसिक गाइडलाइंस भी फॉलो नहीं कर रहे, तो सरकार ने चुपचाप यहाँ पर यह किया है कि section 79 of the IT act के अंडर जो twitter को प्रोटेक्शन मिलती थी ये अभी के लिए कर दी है विड्रॉ। अब यहाँ पे आप कहोगे इसका मतलब क्या है, इंटरमीडिएट स्टेटस का क्या मतलब था? देखो जो सेक्शन 79 है of the information technology act 2000, यहाँ पर यह लिखा है कि twitter, फेसबुक, ये सब जो यहाँ पे प्लेटफॉर्म्स हैं इनको हम मानेंगे एक ब्रिज। कल को अगर मान लो कि एक आदमी गलत इन्फॉर्मेशन पोस्ट करता है कि एलियंस ने कब्जा कर लिया दिल्ली पर या फिर मुंबई में बाढ़ आ गई है, ऐसी कोई फेक न्यूज़ अगर वहाँ पे फैलाता है तो सीधा वो आदमी जिम्मेदार होगा। यहाँ पर फेसबुक, twitter या फिर उस प्लेटफॉर्म को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा इस न्यूज़ को होस्ट करने के लिए या फिर इस न्यूज़ को अलाउ करने के लिए। तो अभी सरकार ने क्या किया है कि सेक्शन 79 के अंडर जो twitter को प्रोटेक्शन मिल रही थी ये कर दिया रिमूव। इसका मतलब क्या है, अब कोई भी व्यक्ति अगर चाहे तो twitter पे कर सकता है केस। अगर मान लो कि एक आदमी फेक न्यूज़ फैला रहा है और twitter ने उसकी जो ट्वीट है ये डिलीट नहीं करी तो उस आदमी पे तो केस होगा ही होगा, एफआईआर।
twitter पे भी होगी। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश की पुलिस ने यही किया है। और यहाँ पे आप देख पाओगे twitter की अभी के लिए ये एक्सप्लेनेशन है। इस सब के बाद ये यहाँ पर कह रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, कर रहे हैं, इन्होंने यहाँ पर सिंपली यही कहा है कि बिल्कुल हम गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे, हम धीरे धीरे जो गाइडलाइंस है उसमें जो भी चेंजेस लिखे हुए हैं उसको कंप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं, हमने उस पर काम करना शुरू कर दिया है। तो ऑब्वियस ही बात है, देखिए twitter इन दी एंड एक बिजनेसमैन है, चाहे इनकी पॉलिटिकल लाइकिंग लेफ्ट हो राइट हो वो डिपेंड नहीं करता, in the end it is a company, इनको प्रॉफिट चाहिए, इनको बिजनेस चाहिए। ऑलरेडी नाइजीरिया जो अफ्रीका की सबसे पॉपुलेटेड कंट्री है, सबसे बड़ी इकोनॉमी है, वहाँ से ये बैन हो चुके हैं। वो मार्केट आज के समय आप अगर देखो तो इंडिया की जो कू ऐप है उसके लिए ओपन हो चुकी है और नाइजीरियन गवर्नमेंट ने तो ऑफिशियली कू ऐप पर अपना अकाउंट भी ओपन कर लिया है। तो नाइजीरिया को खोने के बाद एशिया का एक बहुत बड़ा देश जो कहा जा रहा है कि भविष्य में बन जाएगा दुनिया की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री, वो मार्केट twitter डेफिनेटली खोना नहीं चाहेगा। तो एक बार को ये सरकार की बात बिल्कुल मान लेंगे, ये कहेंगे कि ठीक है हम गाइडलाइंस फॉलो करेंगे, मगर आप ये देख लीजिए कि जब तक इन पर प्रेशर नहीं डाला गया तब तक इन्होंने ये स्टेटमेंट नहीं दी। ना यहाँ पे आप एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि यूएसए क्या भारत से नाराज़ हो सकता है अगर twitter को यहाँ पे बैन किया गया या फिर twitter को यहाँ पे प्रॉब्लम आई? तो मैं कहूँगा देखिए इसका आंसर डिपेंड करता है जो बाइडन पे कि जो बाइडन क्या इसको लेकर ऑफेंडेड फील करते हैं, क्या ये इशू इतना बड़ा है कि एक क्वाड कंट्री के साथ रिलेशन वो ख़राब करें। क्योंकि देखो यूएसए में भी इस टाइप का कानून है, जिस तरीके से हमारे यहाँ सेक्शन 79 है of the IT act, USA में है section 230 of the 1996 communication decency act, उसमें भी सेम बात लिखी है कि जो ये प्लेटफॉर्म है इन पर कभी आरोप नहीं लगेगा किसी टाइप की न्यूज़ का, किसी टाइप की वीडियो का या आर्टिकल का। ये बस एक टाइप का ब्रिज का काम कर रहे हैं, ये अपने आप में कंटेंट क्रिएट नहीं करते। मगर यूएसए में भी देखा गया है कि जब कोई कंपनी इनकी गाइडलाइंस फॉलो नहीं करती तो अपने आप जो इस सेक्शन के अंडर प्रोटेक्शन मिलती है इसको रिवोक भी कर देते हैं। तो भारत ने भी यहाँ पर यही किया है और आप सोच कर देखें तो ये काफ़ी अच्छा मूव है। हम लोग नाइजीरिया की तरह twitter को बैन करेंगे तो इससे काफ़ी खराब रेपुटेशन जाएगी। हमारा मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यह है कि इंडिया के जो लॉज हैं उसको twitter प्रॉपरली फॉलो करे, इंडिया के लॉज को twitter रिस्पेक्ट करे। वो फाइनली twitter यहाँ पे हो सकता है कि करता हुआ दिखेगा in the coming few weeks. And finally यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आज आखिरी दिन है Unacademy के महा ऑफर का। आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है कि कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पर लिखा होगा यहाँ पे पिन कमेंट में UPSC CSE iconic, link पे क्लिक कर लो और आपके सामने खुलेगा ये लिंक। यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं एक यूनिक कॉम्बो ऑफर जिससे यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की आप तैयारी कर पाएंगे। ऑलरेडी मैं आपको ये बता दूं बहुत से स्टूडेंट्स ये कॉम्बो ऑफर परचेज कर चुके हैं क्योंकि अलग-अलग दोनों कोर्सेज आप परचेज करोगे बहुत महंगे पड़ते हैं। This is a golden opportunity. आज रात 12 बजे तक ये ऑफर चल रहा है, तो यहाँ पे आपको बस क्लिक करना है पिकअप प्लान पे और 12 महीने 24 महीने का जो कोर्स है जो भी आपको सूट करे आप परचेज कर सकते हैं। पर मंथ यहाँ पे लिखा है कि आपको पे करना होगा six thousand three hundred and seventy five rupees, मगर इसके ऊपर लगेगा एडिशनल डिस्काउंट। अगर आप यूज़ करेंगे प्रोमो कोड PD10, प्राइसेस और ज़्यादा गिर जाएंगे। और ये ऑफर खास इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको 20 बुक्स भी मिलेगी बाय Unacademy. ये बुक्स बाद में नहीं मिलेंगी, ये इसी ऑफर तक सीमित है। उसके अलावा जो आपकी Subscription है ये सिर्फ 12 महीने की नहीं होगी। Unacademy आपको सपोर्ट करेगा till mains exam of 2022 UPSC. So again it is a very special offer. आप परचेज कर सकते हैं ये कोर्स लिंक पे क्लिक करके। And this is right now the end of the video. Thank you for listening and as always, God bless you all.